नमस्कार दोस्तों, मैं प्रकाश आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Prakash Rangwala में। दोस्तों, सबसे पहले हम, हम आपसे आप माफ़ी मांगना चाहते हैं क्योंकि वीडियो आपकी हम काफ़ी दिन के बाद लेकर आ रहे हैं, क्योंकि आजकल दिवाली का सीज़न चल रहा है, आप लोग को पता ही होगा। तो इतनी व्यस्तता हो जाती है शॉप में कि टाइम ही नहीं मिल पा रहा है कि हम वीडियो को बना के और उस पर रिसर्च करके आपके लिए वीडियो लेकर आए। बहरहाल अब वीडियो रेगुलर हर हफ्ते आती रहेगी। तो आज अपने ब्लॉग में हम एक नए प्रोडक्ट के बारे में बात करने चल रहे हैं जो कि ASIAN Paints का प्रोडक्ट है और पिछले करीब ये छः महीने पहले कंपनी ने लॉन्च किया था। ये कुछ इस तरीके का प्रोडक्ट है जैसे कि अगर हम ये मान के चलें कि बहुत महंगा प्रोडक्ट की क्वालिटी जो होती है, जैसे रॉयल स्पिरा की जो क्वालिटी है वो एक नए प्रोडक्ट में कंपनी लेकर आई है और बहुत कम रेट में लाई है, जो कि Asian Paint APCOLITE all protect के नाम से ये आया हुआ है। और Asian Paint APCOLITE all protect एक तरीके का अंदर का प्लास्टिक फिनिश पेंट है जो कि प्रीमियम क्वालिटी का प्लास्टिक फिनिश पेंट कह सकते हैं अंदर के दीवारों के लिए। और ये अपने आप में एक बहुत ही यूनिक क्वालिटी का पेंट है जिसमें कि एक स्टेन की जो दीवारों पे लग जाती है वो नहीं लगेगी दीवारों पे और अच्छे से सफाई हो जाएगी। ये इसकी बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है। दूसरा, ये कंपनी इसको इस तरीके से कह के बेचती है कि घर में अगर खुदा ना खास्ता अगर आपके आग लगती है तो इसमें आग फैलेगी नहीं। ये तो अलग सा मैटर है कि जब आग लगेगी तो पेंट वेंट तो हमें कराना ही पड़ेगा, वो अलग मैटर है। बट जल्दी से इसमें आग पकड़ता नहीं है क्योंकि हर प्लास्टिक पेंट में आग पकड़ ही लेता है और घर में आग लगती है तो जल्दी से ही जल्दी हर चीज़ ख़राब होने लग जाती है। तो इस पेंट में जल्दी से आग नहीं पकड़ती, जिस तरीके से आप जल जल के बुझ जाएगी उस तरीके से इसमें ऐसा होगा। दूसरा, स्टेन गार्ड टेक्नोलॉजी है जो एडवांस्ड स्टेन गार्ड। अगर आपके दीवारों पे कोई बच्चे आपके घर में लिख देते हैं या कुछ गंदगी लग जाती है, धूल जाके बैठ जाती है, बहुत आसानी से इसको साफ़ किया जा सकता है। दोस्तों, इसमें एक लोटस इफ़ेक्ट कंपनी कहती है। लोटस इफ़ेक्ट का मतलब ये होता है कि अगर जिस तरीके से हम पानी की जब छींटे मारते हैं एक लोटस के फूल पे और एक या कुछ ऐसे पत्तियों पे डालते हैं जो जाके ऐसे मोती की तरह बन जाता है, उस तरीके से पानी अगर आपकी दीवार पे अगर गिरता है या कुछ फेंका भी जाता है पानी तो जाके वो मोती की तरह बन जाएगी, बट ये दीवारों पे जाके चिपक नहीं जाएगी और इसको स्टीम नहीं होगी। दूसरा, ये 2000 से ज़्यादा शेडों में बहुत आसानी से उपलब्ध है। इसके दो वेरिएंट हैं। पहला वेरिएंट जो है वो है APCOLITE all protect shine का प्रोटेक्ट है और दूसरा एक एप्कोलाइट नॉर्मल है। नॉर्मल में आपको फिनिश थोड़ी मैट फिनिश मिलेगी। बहुत से लोगों को जो पसंद आती है मैट फिनिश, उनके लिए कम चमक का पेंट होता है वो मिलेगा। दूसरा, जिनको चमक पसंद है, बहुत से लोगों को ये पसंद होता है कि जब हमारा घर पेंट हो रहा है तो जाहिर सी बात है कि इसमें चमक होनी चाहिए। हमारे घर पे जब चमक होनी चाहिए तो उसके लिए इन्होंने शाइन प्रोडक्ट लेना है। दोस्तों, शाइन प्रोडक्ट और जो मैट फिनिश प्रोडक्ट है इसको लगाने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है, ये ज़रूर ध्यान दीजिएगा, मैं भी आपको आगे बताता हूँ। इसकी कवरेज की बात करेंगे तो दोस्तों एक लीटर में ये 100 से 120 स्क्वायर फीट एरिया आराम से देता है, 100 से 120 स्क्वायर फीट पर लीटर डबल कोट में बहुत आसानी से देता है। बट डार्क शेड में जो है, डार्क शेड में ये कवरिंग इतना नहीं देता, ये हो सकता है 70 से 80 स्क्वायर फीट एरिया ही कवर दे। तो ये बहुत ज़रूरी ध्यान देना है कि जब हम कोई डार्क कलर लेते हैं, ज़रूरी नहीं कि वो दो कोट में आ जाए, हो सकता है वो तीन कोट या चार कोट में भी आए। ये डिपेंड करता है कि पेंटर में और उसके लगाने के तरीके में भी ज़रूरत पड़ती है। पानी का इसमें डाइल्यूशन होगा, पानी मिला के ही इसको पतला किया जाता है। अगर हम लाइट शेड की बात करें तो लाइट शेड में 300 से 400 एम एल, मतलब थ्री, थ्री हंड्रेड एम एल से लेके फोर हंड्रेड एम एल तक इसमें नॉर्मल पानी मिलाया जाता है। डार्क शेड में टू हंड्रेड एम एल से थ्री हंड्रेड एम एल तक ही पानी मिलाना ही सही माना जाता है। और डार्क शेड को जिस तरीके से मैंने बताया कि दो तीन कोट एक्स्ट्रा लगाया जाता है, वो उसको ज़रूरी है उसको लगाना। दो तीन कोट एक्स्ट्रा लगाया माना जा सकता है कि दो तीन कोट एक्स्ट्रा लगाना। लाइट शेड डार्क शेड में बहुत आसानी से उपलब्ध है। दोस्तों ये एक ऐसा फ्रेगनेंस का पेंट है, मतलब इसमें एक ऐसी महक होती है ना, जब आपका घर पे पेंट पेंटिंग स्टार्ट होगी तो एक अजीब सी स्मेल नहीं आएगी केमिकल्स की, इसमें बहुत अच्छी महक आएगी जो कि पूरे घर अगल बगल के लोगों को भी महका देगी। लोगों को पता चल जाएगा कि आपके घर पे एक यूनिक क्वालिटी का पेंट हो रहा है। तो ये इसकी जो फ्रेगनेंस है ये बहुत मायने रखती है और बहुत ही डिमांडेड हो जाती है इसके लिए कि लोग इसको ले रहे हैं और लगा रहे हैं दीवार पे। दोस्तों ऑल प्रोटेक्ट जो है कंपनी का एक तरीके से ऐसा प्रोडक्ट माना जा सकता है कि जैसे अगर हम लोग आईफोन बहुत से लोग लेना चाहते हैं और आईफोन का जो सबसे टॉप मॉडल है थर्टीन प्रो मैक्स जिसे कह सकते हैं, प्रो मैक्स डेढ़ लाख रुपए का फ़ोन है, हम नहीं ले सकते या मेरे बजट में नहीं आ रहा है तो हम थर्टीन नॉर्मल फ़ोन ले लेते हैं। तो थर्टीन नॉर्मल में भी वही सॉफ्टवेयर मिलेंगे और वही सारी सुविधाएँ मिलेंगी और जो कि थर्टीन प्रो मैक्स में होगा, बस थोड़ा सा उसमें स्क्रीन बड़ी होगी, ब्राइटनेस थोड़ी ज़्यादा होगी, सेम सारी क्वालिटी इसी तरीके से इसमें है। अगर हम रॉयल स्प्रा को हम लगाते हैं तो जितना लाइफ उसकी मिलती है उससे थोड़ी सी कम इसमें मिलती है, बट सारी जो भी खूबियाँ रॉयल स्प्रा की है कंपनी ने इसमें डाल के इसको लॉन्च किया है। और जब से ये मार्केट में आया है तो बहुत से इसके जो कंपटीशन कंपनी के लोग हैं, मतलब ड्यूलक्स में जो पेंट आते हैं या बर्जर में जो इसके पेंट आते हैं जो इसके कंपेयर में, उनको काफ़ी अच्छी टक्कर टक्कर मिल रही है। दोस्तों पैक की बात करें तो ये एक लीटर, चार लीटर, दस लीटर और बीस लीटर, मतलब one litre, four litre, ten litre and twenty litre के पैक में इसलिए आते हैं, जो कि सभी कंपनी के नॉर्मल आते हैं वो मिलता है।
लगाने का तरीका दोस्तों इसको ध्यान कर लें कि अगर ये तो पहली बात आप ये जान लें कि अंदर लगाने का पेंट है, अंदर ही लगा सकते हैं, इसको बाहर की दीवारों पे नहीं कंपनी रिकमेंड करती है। दो तरीके के पेंट है। अगर हम पहले नॉर्मल कैटेगरी का पेंट लगाने की बात करें तो अगर हमारी पेंटिंग ऑलरेडी दीवार पे हो रखी है, हम रीपेंटिंग के लिए इस पेंट को लेकर आते हैं तो सबसे पहले अपने दीवारों की सफाई कर लेनी है, जहाँ पे क्रैक वगैरह है क्रैक फिलर भर लेना है। अगर सीलन आती है तो सीलन के लिए अपना सीलन का ट्रीटमेंट जो भी स्मार्ट केयर ASIAN Paints या ड्यूलेक्स का जिस भी कंपनी का है, आप वाटर प्रूफिंग वगैरह कराने के बाद उसकी फिर अच्छे से पुट्टी की रिपेयरिंग वगैरह कराने के बाद पहला कोट आपको लगाना है, फिर सूख जाने के बाद कम से कम छः घंटे के बाद दूसरा कोट लगाना है हमें। दोस्तों दो कोट लाइट शेड के लिए इनफ है, तीसरे कोट की अगर आपको ज़रूरत महसूस हो रही तो ही लगाएँ, नहीं तो दो कोट इनफ है। डार्क शेड में आजकल जिस तरीके से लोगों को हो रहा है कि एक दीवार पे डार्क शेड और कुछ जगह पे डार्क शेड लगाना, वो एक कोट दो कोट एक्स्ट्रा भी मान सकते हैं। और इस तरीके से अगर आप शीन प्रोडक्ट जो है, जो इसका शाइन प्रोडक्ट है, APCOLITE all protect shine product है, जो शाइन का प्रोडक्ट है, उसके लिए ज़रूरी है कि आप चाहे नई वॉल पे कर रहे हो या पुरानी वॉल पे कर रहे हो, इसको लगाने से पहले आप एक कोट प्राइमर का ज़रूर लगा दें। दोस्तों प्राइमर को लगाने नहीं आप लगाते हैं तो कई कई बार ये देखा गया है, कई कई बार ऐसी कंप्लेन आएगी कि तो ब्रश के स्पॉट दिखाई पड़ रहे हैं, रोलर के स्पॉट दिखाई पड़ रहे हैं। तो ज़ाहिर से होता है कि जब इतना महंगा पेंट लगा ही रहे हैं तो दोस्तों एक बार एक दो लीटर आपके एक रूम में, दस बाई बारह के रूम में दो लीटर तक ही ईजिली प्राइमर लगेगा। तो एक प्राइमर का कोट लगाने के बाद इसको लगाएं तो ये परफेक्ट तरीके से दीवारों पे अच्छे से छपेगा और अच्छे तरीके से इसकी फिनिशिंग आएगी। दोस्तों ये दीवार जो है कि आपकी फिनिश परफेक्ट आएगी। और सबसे बड़ी बात कि हम जिस तरीके से वॉल चाहते हैं, अगर हमें मैट फिनिश चाहिए तो मैट में भी ऑप्शन है, और अगर हमें शीन फिनिश चाहिए, शाइन फिनिश चाहिए तो उसमें भी ऑप्शन है। दूसरा प्रोडक्ट अच्छा है, ASIAN Paints ने करीब छः महीने पहले इसको लॉन्च किया था और जब लॉन्च किया तो फिर उसके बाद इन इसके खुद के कई प्रोडक्ट ऐसे हैं जिसको कंपनी ने थोड़ा साइड करके इसको आगे बढ़ाना शुरू किया। जैसे APCOLITE shine एडवांस प्रोडक्ट है, वो भी कुछ इसी से मिलता जुलता है, बट ये उससे थोड़ा सा एडवांस प्रोडक्ट है और लोग इसको पसंद कर रहे हैं, रिपीट ऑर्डर आ रहे हैं और कई बार इसको पेंटर बहुत आसानी से लगा ले रहे हैं। तो एक बार आप इसको यूज़ करिए और बताइए कैसा है, मेरे कमेंट बॉक्स में बताइए कि किस तरीके से प्रोडक्ट है। कई कई जगह पे इस तरीके से एक किट मिलती है ASIAN Paints की तरफ से डीलरों को, जिसमें ये दिखाया जाता है कि, कि कहीं आपके कोई दीवारों में दाग लग रहा है, केचप के दाग, शू पॉलिश के दाग या बहुत टफ दाग भी लग रहे हैं, उसको ये बहुत आसानी से साफ साफ़ कर दे रहा है इसमें। और ये दिखाया जाता है कि अगर इसमें कोई आग लगा के दिखाते हैं कि कितने स्लो तरीके से जलती है, पेंट जल्दी ख़राब नहीं होता, ये सब चीज़ें, ये सब तो सेकेंडरी चीज़ है कि बॉस, लेकिन इसको लगाए बिना इसको समझा नहीं जा सकता कि कैसा ये इसकी क्वालिटी है। हम बहुत बोल दें, बहुत समझा दें कि बहुत अच्छा है, बहुत ही बढ़िया तरीके का पेंट है या बहुत अच्छी क्वालिटी का पेंट है, जब तक आप इसको लगाएँगे नहीं समझ में आए, नहीं आएगा। पेंट ऐसी चीज़ है कि जो आपको हर चार पाँच साल में एक बार कराना पड़ता है। तो दोस्तों इस बार इसको आप एक मतलब हमारी तरफ से रिकमेंड समझिए तो एक बार आप लगा के देखिए। मिड रेंज का है, इसकी एम आर पी कंपनी लगभग चार सौ रुपये लीटर, मतलब फोर हंड्रेड रुपीज़ लीटर के लमसम में है। कई कई जगह ये कम रेट में भी मिल जाता है कि अच्छा अच्छा एम आर पी के पे ऊपर एक बात और याद आ रही है कि दोस्तों इधर बीच ना अपना जुलाई से लेके इधर अभी सितंबर अक्टूबर तक कंपनियों के बहुत रेट बढ़े हैं। कभी पाँच रुपये लीटर, कभी दस रुपये लीटर, कभी मतलब अक्सर रेट बढ़ते चले आ रहे हैं। तो उसकी वजह से एम आर पी बड़ी वेरिएशन कर रही है। किसी किसी जगह में एम आर पी बहुत ज़्यादा है, किसी में कम है। तो आप अप, अपने प्रोडक्ट को जो ही जहाँ से भी लें थोड़ा बार्गेनिंग करा के लें, और बार्गेनिंग कराने का थोड़ा आपको बेनिफिट भी मिलेगा। भाई कस्टमर का एक अधिकार भी होता है कि बार्गेनिंग कराए और लेके जाए अपने प्रोडक्ट को। तो डीलर भी अच्छा से डिस्काउंट देता है हर प्रोडक्ट पे। ASIAN Paints में भी डिस्काउंट मिलता है, सभी कंपनियों के पेंट पेंट प्रोडक्ट में डिस्काउंट डीलर देता है, तो आप उसको अच्छे से यूज़ करें। दूसरा, कलरिंग कॉस्ट इसमें एक्स्ट्रा होती है, ये ज़रूर ध्यान दीजिए दोस्तों। किसी भी पेंट में कलर को जो एक्स्ट्रा बनाते हैं उसकी कॉस्टिंग अलग होती है। हर डिब्बे में नीचे की तरफ लिखा रहता है कि only for base paint colouring cost extra. तो जो भी कलर हम बनाते हैं, अगर हम लाइट शेड बनाते हैं तो लाइट शेड में लाइट शेड में जो कलर टिंट होगा उसका पैसा अलग से आपको बताना पड़े, बताएगा डीलर, वो देना पड़ेगा। हाँ, ये कर सकते हैं कि आप उसके कंप्यूटर में देख सकते हैं कि हाँ एक्चुअल में उतना पैसा डीलर ले रहा है कि नहीं, कि अगर वो दस रुपये का कलर गिर रहा है दस रुपये ही ले रहा है कि नहीं, क्योंकि उसके सिस्टम में बता देगा कि इतने रुपये का बेस है और इतने रुपये का कलर गिर रहा है। डार्क शेड में थोड़ा ज़्यादा रुपये का कलर गिरता है, बेस का फ़र्क होता है, बेस इसमें सारे आ रहे हैं, बेस सभी कलर इसमें बन जा रहे हैं। तो बेस्ट प्रोडक्ट है, अच्छी डिमांड आ रही है और एक बार आप इसको लगाइए, देखिए किस तरीके का प्रोडक्ट है। अगर अच्छा लगे तो मेरे इस वीडियो को शेयर भी करिए और मेरे कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है या जैसा भी आपको लगा हो, अच्छा गलत सही जो भी चीज़ है सब कुछ बताइए दोस्तों। तो दोस्तों आज अपने ब्लॉग में बस इतना ही रखते हैं। थोड़ी सी व्यस्तता के कारण ब्लॉग थोड़ी देर में आ रहा है, बट आगे इसको बहुत तेज़ी में कवर करते हैं। और अब आज बस इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट ब्लॉग में हम आपको और एक नए प्रोडक्ट के बारे में बताएंगे, एक नई कंपनी के बारे में बताएंगे, कई कई जगह कुछ चीज़ें हुई हैं, कुछ डिस्प्यूट भी हुए हैं, उसके बारे में भी बताएंगे। बट अभी आज इतना ही रखते हैं। अगर हमारा ये ब्लॉग और हमारा चैनल पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, लोगों को बताइए कि मैंने एक ऐसा चैनल बनाया है जो कि पेंट के बारे में सब कुछ बताते हैं, पेंट कंपनियों के बारे में बताते हैं और कोशिश करते हैं कि सही रिव्यू दें, सही चीज़ के बारे में बताएं और कभी भी गलत आपको ना जानकारी दें। अपनी तरफ से हम पूरी कोशिश करते हैं। आज के लिए बस इतना रखते हैं। Thank you very much. जय हिंद।